हालो चो बच्चो आपका बहुत बाद स्वागत आपका निर्जाई फक्टरी कोचिंग में बच्चो आज हम लोगों ने दो टैप के कोश्चन्स को सौल्ट परने के हम लोग तरीका सीखेंगे इसमें पहला केस हम लोगों ने उठाया है स्प्रिंग के बेस पे और दूसरा त इसमें हम लोग सीखेंगे कि एक्जाम में कैसे सवाल आए हैं उसको हम लोग करेंगे पिलस यहां सीखेंगे कि कैसे अग्जाम में सवाल आए हैं उनको हम लोग करेंगे और प्रेवियस कोश्चन्स थिक तो पहला मेरा आज सवाल आए कि इस प्रिंग फॉर्स इस प्रिंग यह को एलोट दयेगा इसी परकार हम सीमिंगे यहां पर ट्रांस güntu कि अब यहां पर दो टैप के कंपोनेंट होंखी एक कंपनेंट हम लेंगे आलाउंग डा- mijn और second component हम लेंगे along y-axis जिसमें हम force के ये tension के component को तोड़ तोड़ कर देखेंगे यानि resolve करके तो इसी की विश्पे मैंने बनाया ये spring है अब spring है तो spring को जितना आप इसको खीचे होगे तो जहर सी बार तब उतना उसके अंदर tension के है या force वो डपलब होगा या यूं कहले आप कि उसको जितना contract करोगे तो उतना ही आपको force ज्यादा लगाना पड़ेगा यानि कि tension तो हम यह कह सकते हैं विच्चों हम पर यह कि जो tension होता है वो tension परपुस्टनल होगा किसके इस elongation क्या है contraction क्या है एक्स तो अब यह तेगा constant हड़ेगा यहां से तो मिलेगा हम पर यह constant और इस constant वोलती है के को आने की spring constant के लिए और अब मैंने यहां बिल्कूल नॉर्मल टाप की माने उठाइए एक प्रोलम और यह है पर देखना यह प्रोलम है आपको एक्जामनर यह कह रहा है सवाल को देख करके कि find the extension extension का मतलब होता कितना हो गया है after the loading कहें या mass hanging कहें जब इस spring से हमने कोई mass नहीं लटकाए होगा तो इसकी नैजरल अपनी length होगी ऐसे इसकी अपनी नैजरल length होगी लेकिन किया किया हमने कि इसके नीचे हमने कि ये 1 kg कोई मास लटका दिया कर देडर respond की कि निचे मास लटका दिया तो अपना सीोर है कि इस की दो भी Ad Death हो मिल्कुंच होगी है पर क्योंकि आपने क्या कर दिया कुछ मास से लटका दिया कंड आ तो आप देखते हैं इसको solve करने का तरीका क्या है बस आपको तरीका सीखना फार्मुला कुछ नहीं है माने बताये तब केवाल आपको f equal to m a और जहां बोल दें इसको आनकी mg आनकी equilibrium पे क्योंकि बहां पर क्या हुआ जी की value लगेगा due to natural यानकी gravity उसकी value माने हैं कर दी मेंसल कितनी values की वो value होगी यहां पर 2g और इतना ही नीचे लगेगा इस पर लगेगा यहां दिखा दिया वायने कितना आनकी 1g वायने यह दिखा दिया के लिए यह तो सिर्फ है gravity की वज़े से अब इतना force लग रहा है नीचे due to gravity झार चांस तो अब ऊपर लगेगा इसमें अनकी टैंसर लगेगा जिसको मैंने माललिया dt kun कि इसका अलग involving応़ थैंसर अलग होगा क्योंकि यह spring अलग है यह spring अलग है केल्यार वैसंह यहां लगेगा यहां मैंने बोल दिया क्या टीवन बोल दियो है उतना ही हम बोल सकते हैं हम पर क्या आगे यह बोल सकते हैं क्लियर तो कि टीवन की यहां यहां से लिखके यहां तक वैल्यू करेगी सेम रहेगी तो कि यह क्या एक स्प्रिंग है और यह पुरा एक स्प्रिंग यह वही concept है जो मैंने बतायता आपको कि अगर spring या कहें string या रसी अगर change नहीं होती है तो उसके every part पर जो tension होती है उसकी value होती है इतना हम लोगों ने clear किया था ठीक अब इतना अगर आपको तोड़ना आ गया तो सवाल तो बहुत खे रही है बस इसकी पढ़ाई करो इसकी पढ़ाई करो एक क्यों से मनाओ आंसर पाओ के लिए देखी गया है अब देखी वेटा इसको पहला इसको लुट आते हैं 2kg वालों क्या है के लिए कहा है इस पर कितना अब यहां देखना यहां पर क्या है इस तरह से और यहां पर है यह नीचे कितना वेटा पर लगेगा टू जी लगेगा डू टू गरिविटी टिक इसी बरकार यहां लगेगा आने की तीटू लगेगा अब बताओ यहां कोई यह एकस्टर्नल फोर्स या एकस्टर्नल एकस्टर्न है क्या हम कहेंगे बिलुकुल नहीं है क्योंकि यह स्प्रिंग से मास के वाल लटका कर छोड़ दिये गए हैं क्लियर हाँ तो इसलिए यहां पर हम अनि क्या वालेंगे एक किली विलियम कंडिशन को आजून करेंगी हम क्लियर हाँ तो आप देखिए हैं वैलू करागी अनि टीटू की वैलू है यहां पर यह टीटू माइनस टूजी कहें और इक्कुल टू इनका मास और इंटू क्या लेंगे एकस्टर्न जीरो लेंगे क्यों क्योंकि इस कैस्ट में हमने बहार से किसी को कोई इस तरह से पुल नहीं किया गया सिर्फ मास लटका के इनको छोड़ दिया गया है तो इसलिए यह वैड़ा पुल जीरो हो जागा तो टू इकल टू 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 जी इतना आएगा और टैंसन की वैलू कितनी होगी हैं पर यह 20 नूटन है क्योंकि जी की वैलू हम इतना मालेंगे जी की वैलू म से लेके यहां तक उसकी वैलू सेम रहें कि 20 मिंटर इसी परकार हम जो पहला के जी का है बन के जी का इसके देखते हैं इतना सांगा है ना जब भी आपको इस तरह कंडिशन मिले तो हमेशा कहना कि यह जब टैंसन है वो इसके बरावर होगा यह माना समझाया बिद कॉंसर् अब सिफ़ें रहें इस मिला। िसको विल्याबर होगा I उपनीद के जी है बढ़ा हो। को इसको बन के जी को इसमार ऊपन बन करद की मिला करें उल्यागर और कि पया है कि आगेका ऑन के देखतें कर यह और नीचे है वह नधशकियों Caf आप इसके उपर क्या है उपर है टीवन इतना के लिए तो जो हाल इसका रहेगा वही हाल इसका रहेगा क्यों कि एक श्टंडर आप अग्सम क्या माने हम लोग जीरू मानेंगे आने कि इक लिविजम स्टेट क्लियर तो अब यह वैलू किसके बराबर हैगी इन दोनों के बराबर हैगी तो आप इसको लिए यहां पर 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 प्लास ग्लियर क्योंकि यह एक तरफ है और इनकी डारेक्शन एक तरफ है तो माने इंको एड कर दिया मैंने तो अब बताओ इसकी कितने का लिए हम लोगोंने 20 न्यूटन 20 न्यूटन पिलस और यहां बन अब बन तो बन रहेगा जीक वैलू दस करती तो अब तीवन की पर देखाब नहां पर कितनी आगी वह वह आएगी 30 न्यूटन वैलू आजाई किसकी टैंसन की वैलू आएगी तो आप को कसर जो यहा अब यहाँ जो टैंसन लगेगा वह लगेगा 20 न्यूटन तैंसन लेगा है अब तेंसन निकाल लिया गया तो कितना इसमें खिचाब होगा और इसमें खिचाब होगा तो आप देखिया इसको देखते हैं ही देखते हैं लोग तो टी टू एकवल टू टोंटी न्यूतर तो इसकी वाईलू क्या निकालो में हम पर यह है इसकी वाईलू क्यों नेकी के हैं कुछ af अब के की वेटा वाइलू कितनी है 100 न्यूटन पर मीटर 100 न्यूटन पर मीटर थिक तो आप देखना वाइलू काया है पर यह तो आप देखो वे एक्स कतना जाएगा 20 और रिचे 100 इसको सौल पर वे वाइलू कितनी है वेटा पॉइंट्टू मीटर कहें या बोल सकते हैं इसको आप 20 सेंटी मीटर क्लियर यानि कि जब इस वाले स्प्रिन में खिचाव देखेंगे तो कितना होगा यह 20 सेंटी मीटर खिच जाएगा अगर इसके लंबाई माल लगते हैं कि इनिसल में एक मीटर है तो दो केजी लटकाने वाद 120 सेंटी मीटर इसकी लेंद हो जागी कोई कि इतना क्या होगा इसमें कि फिचाव हो जागा 120 सेंटी मीटर या कह दें 0.2 मिटर कहें तिक इसी प्रकार आप यहां देख सकते हैं कि इसमें कितना लगेगा इसको ही सॉल कर पती हैं कितना है टीवन की वाल्यू आई है 30 टीवन कितना होता है गड़ा इत के एकक्वल टू 30 नूटर अब के की वाल कितनी है 100 नूटर आप यहां रख दोगे इन टू एक्स एक्वल टू 30 कितना जागा नूटर तो एकस की वाल्यू आगक्वेंट हापन 1.3 मीटर या कहते हैं इसको आप 30 cm के लिए आने कि इसकी लंबाई में ज़्यादा खिचाव होगा और इसकी लंबाई में प्रम खिचाव होगा और यह कमन सेंस भी कहता है क्योंकि इस वाले स्प्रिंग से 3 kg है 1 kg और 2 kg तो कितना हो गया 3 kg इस से रट का हुआ और इस स्प्रिंग से तो केबल 2 kg है तो इसलिए इसमें कितना आया केबल 20 cm का और इसमें कितना हुआ 30 cm का आदा किसी काड़ वास यहां पर वैलू ज़्यादा आगई और यहां कम आगई कहीं ना कहीं हम लोगों ने फिर मिस्टेक कर दिया यह लॉजिक है तो कि जितना मास अगर नीचे वाले मास एक और लटका दिया तो नीचे वाले मामें जो आगा तो आप पहले पैज, यहां कि सब्सक्राइब गा gay अचने लगेगा कि इस गया खरनी हम आप अब աिचे लगेगा तो इसका इस प्रम में आगा एक टैंसन. उसको बोल दिया माने T2 अब इनकी वैल्यू यहां से लेटका यहां तक रहेगी सेम रहेगी तो बाने बोल दिया T2 आपको उपर भी लगेगा नीचे लगेगा ऐसा यहां दिखा दिया माने तो इस पर लगेगा दिचे बंजी लगेगा दिटू गडेविटी और T2 यह है और ऊपर लगेगा T1 तो कीजिए इस पिन कहां अलग है तो इनके कंपोनेंट माने हमना इस कहां पर टू जी को हम लोग इहां लेकिया इसको यह दिखा दिया और बंजी को हम लोगे इहां दिखा दिया इनको दोनों बरावर मेंटा 180 डिगरी पे हैं तो इनको ठाके बरावर कर दो और यह चीज़ इसकी बरावर कर दो तो मैंने यह बरावर कर दिए बस क्या है और इस प्रिं जो किए इसा सिर्फ प्रिंग के लिए वालिडाइड यह एसा नहीं है कि यहां लगा तू आप तो नोट किजीगा फिर हम लोग यह सवाल जो आगे और देखते हैं इस प्रिंग अगे देखिए अब एक सबहुत हुं कि यहां से दिखते हैं इसी को नूट किजिएगा को इस नमबर कि यहां देखेगा इस यह कह रहा है पर यह जैसे कि इन्होंने कोई क्या दिया है यह बन केजी दिया आनि कि बन केजी को कि अन्होंने क्या किया है इसा अगए दर से को हॉरिघोंटल लटका दिया इस तरह से इस फस्ति इस तो इसके लेगे हैं टीवन दिया है और इसकी वैल्यू क्या है यहां इन्होंने का कर दिया गया है कोई मास्क बूल दिया गया इसकी मास्की वैल्यू का यहां पर यह पर यह पर यह अनि टू केजी वैल्यू का मास्क है कि कि इसी परकार एक मास्क और दिया है इन्होंने यह कितना है यह है 3 kg कितना यह यह है 3 kg है 2 kg है और यह इस तरह से जो है यहां पर ऐसे दलकर यह भूम के आया है यह पर इतना दिया है आने पूछा क्या होना है यह मैं लेखते रहाँ find-the find acceleration find-the acceleration of system और क्या पुछा है और पुछा है tension पुछाए नो ना है tension in string tension in string पुछा है tension in string पुछा है और पुछा है आने की एकस्टंशन इन इस्प्रिंग उच्छा है और वह दे यहां आने की बैलु दिया है आने की इस्प्रिंग को स्टाइट की वैलु दिया है यह सवाल उन्होंने हमको दे दिया गया इस तरह देगना और बड़का अच्छा सवाल है यह एक टेमिल ले इन्होंने इस तरह से अब टेमिल पर कर दिया इन्होंने इसके अरेंज कर दिया ऐसे करके अब क्या किया इसके नीचे फिलेट का दिया लेकिन इसमें उन्होंने इस्प्रिंग दिया है अब इसकी जो वैल्व एड़ा वो कितनी है इस्प्रिंग कॉंस्टेंट की आनकी पचास न्यूटन पर मिटर के लिए यह वैल्व इसकी अब पूछ रहा है कि जो इस्प्रिंग यहां से देखना है यहां तक क्या रसी है अनि धागा कोई तो कह रहा है यहां टेंशन क्या होगा सेकेंड पूछा है कि अब यह दो केजी मास से थिरी केजी मास किसी इस्प्रिंग से लटका दिया तो इस लटकाने के बाद इसमें कितना खिचाब होगा कितना एक्स टेंशन होगा यह पूछा थाड़ पॉइंट कि पूरे सिस्टम का एक्स रेशन क्या होगा बस यह इसको ने बाद आपको यह देखे तानी दो ब्लॉक थे थाड नहीं था तो बहां पूछाता मैं एक अप्स्टेंशन अब प्रहन बताया था कि एक ब्लोक और और करेंगे इसको नेस्ट लेक्चर में तो वो नंबर आप आया है इस को सिस्का क्लिया था काफी अच्छा सवा नुटकी जिस को यह को टेगल विड़ा है यह है को बुली आए अब आपको पता हो जाएए इनकी प्रक्या इनको एक तरफ करते हैं बस इनके टेगराम बनाते हैं इनको तो पता है यार कभी जाएगा फूचर में न तो बड़ाए इदर के तरफ ही आएगा कि ऐसा हो सकता है कभी यह दोनों पूठकर इधर के तरफ जाए तो आप को कि सर यह ऐसा बिलकुल नहीं हो सकता है क्यों को कि इस पर यह रखा हुआ है अगर कभी में फूचर में पढ़े इसको बेड़ा तो यह इधर ही स्लाइड होगा इधर होगा इधर असे आएगा तो मैं कि आना माल लिया है इनके जो ऐसन है आप यहाँ ने रहा हुआ है तैंसल सभार ने लेह वत् desp यह तक क्या है यह एक ही रस्ती है इसलिए टैंसम यहां पर सेम होगा ठीक आप बताओ यहां को सेम कर लिए आप देखना इन पर क्या लगेगा इन पर एक लिए ग्रेविटी की वज़़े से वो लिव दिया माने टूजी लिव दिया इतना के लिए अब देवते हैं यह कौन-कौन से फोर्स इस पर लगने वाले हैं क्योंकि आपको फिरी बॉडी डियाग्राम बनाना आ गया तो मान चलिए आपको फिरी फिर आ गई आपको बाकि तो फिर क्या है एक किसन एड करना जोड़ना खटाना मुल्टिप्लाय करना मतलब नर्सरी वा सवाल है ब्लॉप वाले हैं फिरिक्सन वाले हैं कभी तीन पर रद्या फिरिक्सन कभी दो रद्या इस मुत पे और एक रद्या रफे तो इस तरह सवाल बड़े इजी होते हैं बद लेकिन लॉजिकल वेस होते हैं कि ऐसे यहां देखा दिया आने वान थिरी जी यह हमने ग् पर अनिकी जिसके मैंने बोल दीपर क्लेंगा अनिक टैंसर आप इस की बाली बोल दे रहाँ मैं क्या है इस स्प्रिंग की बज़े से मैं यहां दिखा दे रहा हूं आनिकी के एक्स दिखार कर सुगे बाट नियोगा बटा आपके न IQ 10 Q कि इतना क्लिसित नाइए ये इन है जहाँ कोई भी इस तरह से कोई भी इस प्रिंट बन के आए इता है। अब ऐसे यहां देखना अब यहां देखना मैंने के एक्स लिख दिया आनिकी टैंसर अब उतना ही का लगेगा हम नीचे दिखाएंगे अपर आनिकी के एक्स मैंने यह दिखा दिया इतना के लिए जितना उपर लगेगा उतना ही नीचे लगेगा अनिकी अपोजिट पर इन एक्वेट डारेक्शन में और एक्वेल होगा मैगनीटूड अकॉर्डिन टू न्यूटर्स के थर्ड लव एक्सन रिक्सन अगर इनकी वैल्यू माल लगते हैं एक पल के लिए अगर एक हजार आ र से घगी होगी जिसी परकार इसकी वैल्यू से होगी तो यहां समानल से मोगी वैल्यू ही अ अब करना किया यह यहंपर यह ब्लॉक और यह ब्लॉक तीनो के किस्भ मनाओ और व्रस्वाल्य तो आदूपुर भी गोर्म कर देखी हुशन अ स्टी कैसे बनती है अब बन केजी वाला तो एजी है पूरा ठीक देखिए अब लोक आग ऐसे रहे हैं यह आ रहे हैं डाउन वर्ड आ रहे हैं तो कि मैंने डारसन दिखा दिया एक तो कि अगर फ्यूचर में आएंगे तो बैट नीचे की तरफ ही आएंगे असे ठीक पर मैं नीचे दिखा सकते हैं वड़ा यहां दिखना एक मैं दिखा दी कितना हैं थिरी जी डू टू ग्रेविटी के लिए इसी परकार यहां लगेगा फॉर्स लगेगा इसको मैंने बोल दिया क्या के एक्स बोल दिया तिक आब यह पूरा सिस्टम है यह सिस्टम कैसे सब्सक्राइब मैंने भूल दिया नीचे आने की डारेक्स के मैंने बोल दिया जिक लिया तो अब इनकी क्योंच करों दिया इसकी का कि समय आफ यहां दिखना आने कि एक क्वेस्टन नंबर आ गई फस्ट मैंने बोल दी क्यों डू टू डाउन वर्ड लिप दीजिएगा क्या है यह है यह गटा डाउन वर्ड मतलब यह नीचे की तरफ आ रही है और नीचे की तरफ लोग आंगे इसी परकार भी ब्लाव देखनाएं लिए कि अन्य टू करजी वाले अब हम टू करजी वाले बनाते हैं कि टू करजी वाला कैसे बनेगा यह डिäगराव आपको बहुत ही इसी है पस कैसी एक बात समझ में आ जाए इनके तोड़ना ठीक ना हाँ अब टू करजी देहना टू करजी पर सब्सक्राओंगे आप अरे तू जी लगातू आप डू टू ग्रेविटिक हम कहेंगी बिल्कुल ठीक है अब देखिएगा नीचे और का लगेगा एक लगेगा क्योंकि ये वैल्यू और ये वैल्यू एक्विल होगी लेकिन डार्सन का इनकी पुल्टी है तो मैंने यहां दिखा दिया यह के एक्स ठीक और ऊपर क्या है विटा ऊपर दिखादिया माने आनि कि टैन्सम दिखादिया drauf call लिए अतिना के लिए ये हम करते हैं जो मैंने यह किया 3G minus kx और इसी विरकार एक्विस्न नहीं लिखोंगे आप एक्विस्न का लिखोंगे आप देखना 2G plus kx equal to equal to minus tension और equal to 2a यह आई आई आपकी को यह हैं डाउन लुत के लिए से यह नोटारेक्शन मेंैं हैं दोनों हैंड कर दी अब इसमें से मैंने क्तलिया यह minus कर दिया मैंने यह तो मैंना इए कर दिया कोकि यह नोटात्रों स्थे मास इंटू एं से क्मेसित देलकल आप बंके catalog एं लोग और दिखा देखना है और यहां क्या关स्राइब यहां looking नहीं यहाँ उन्हीन औहुरु से यहां क्या भड़ा यह तो तो यहां क्याे टैंसम है यह दिखा दिया यहां कैसे रह है इंदर की तरफ हार अब पताईगा इसको पीछे कोई रोकने वाला है क्या नहीं है इसको देखिए इनको पीछे रोकने वाला है कि अब भी मत जाओ नहीं है न तो इनका टैंस और यह मास और एक्सेसन हम एक्केसन डारट लिख देते हैं कैसे लगते हैं देरा टैंसन एक्वाल टू बन इंटू और ये वैल्यू आ गई किसकी इसको मने लिख दिया क्योंकि इसको पीछे रोखने वाला कोई ब्लॉक ही नहीं है तो डारट ये इसका मास इंटू ये आ गया ठीक ये एक इसको माल लो सब्सक्राइब करते हैं इनको बस जब में चीज ये एक्क्राइब कर दो तो फिर आपके सवाल कर दो कोई चार्च नहीं है अगर एक केसल में कोई में गलती हो गई तो सवाल और निस्टिक हो जाएगे ठीक था अब तो क्या बस इनको आड़ करो जोड़ो आंसर निकालू आई दिरते में निकालता हूं सब बली पहले ही एक कलो नहीं है क्या है 3G माइनस के एक कोल टू थिरी एक केसल महास्ट एक केसल सकेंड है 2G पिलास के एक सब्सक्राइब माइनस टी एक कोल टू टू ए सेकंड एक केसल यह वाली है 3 एक कोल टू बन इंटू एक पर केसल थर्ड नहीं है अब देखिए अनस के आख और यह एप मायनश के एक twin फ्लस्षप पिलस तो मायनस पिलस तेंसन premise अब देखिए हनके त्री कितने हो गाई है यह है यह अब अब यह देखिएगा 3 to 5 और बन कितना होगा है योग है 6a क्लिया तो इनकी वैलू कतिनी आगे वेड़ा है आनि एक्स रिसम की वैलू आ गई आनिकी 5G अपाउन 6 तो जी की वैलू कितनी प्रवलम में आपको जी की वैलू कोशिंस में दिया और नहीं 10 है तो यह आजाए वाटा पचा इंटू 6 आनिकी लिख सकते हैं 25 by 3 meter per second तो एक ही वैलू लिख लिजी यहां पर कितना आ गया 25 by 3 meter per second square पहला चीज तो आ गई जो हम लोगों ने यहां से का निकालिया इसकी वैलू जहां पुट कर दोगे वह अब आपका जाएगा अनिकी टैंसन आजा रहे हैं ठीक हाँ देखिए अब यहां देखिए कितना हाई है एक्वेशन इसमें रखो चाहां इसमें रखो कहें रखो ठीक हाँ अब मैं निकालता हूं टैंसन नंबर थाड मैं यहां पर कितनी वैलू उसकी बन और इंटु ए है न तो आप देखिएगा टैंसन वैलू कितनी आगी है यहां पर यह आगी 25Y 3N तो मैं इसको लिख सकता हूं इस तरह से लगवग इसको तालग लिखना चाहाएं 383N इतना टैंसन का लगेगा इस ट्रिंग में इतना टैंसन लगेगा जो मैंने निकाल लिए आप यहां रख दीजिए यहां रख दीजिए किसी में रख दीजिए आंसन निकाल लेते हैं आइए हम इसी में निकालते हैं इसमें 3G किसी में निकाल लो आप 3G माइनस के के एक से एक्वल टू 3A यह बड़े कितना होगा थी सोगा माइनस के 50 इंडू एक से को कि की वैल्यू आपको देर खिए 50 मैं नहीं है रख दीजिए अब एक वैल्यू कितना दीए है यह तोंट आप देखिए यहां से कैंसल होगा है तो अब कितना मचेगा 30 माइनस के 50 एक्वल टू कितना मचेगा यह 25 किलिया था तो अब देखिए हैं पर यह माइनस के 50 एक्वल टू 25 माइनस के 3 अब यह माइनस करोगे तो माइनस के कितना आया यह 5 यह उधर लिया यह सचांदो पर यह तो अब नहीं से माइनस कैंसल और 5 से 5 ऑब से इसकी तो यह तो नमर सकते हैं पर यह만 इली सक पर या इसको ऐसे भी लेख सकते हैं हम लोग एक्स एक्वल टू पॉइंट बंड मीटर के हैं या दास सेंटीमीटर के यह क्या गया अनि हमारे आंसर मारे आगए तैंसर इतना है अर्कितना खिचाब आया इस्प्रिंग मेडा वो खिचाब देखें यह है अब यहां यहां जो टैंसर आया है टैंसर की वेलिव आये वह आए हैंपर आने की 25-3 अने की 8.3 इतना टैंसर यहां से लेके इतना से मैंगा तिक इसफिरकार जो इसमें जो इलांगेशन होगा इसमें जो इलांगेशन होगा इस प्रिंग में उसकी वैलू आई है कितनी आई है 10 सेंटी मीटर जब इस से 3 kg के मास लटकेगा तो इस प्रिंग आलेडी 10 सेंटी मीटर बढ़ जाएगा और पूरे सिस्टम का जो आया वो हमने निकाला था कितना आया था वो इसकी वैलू आई थी 25 भाई 3 कहीं लिखा हुआ यह मिले गए हम पर तो यह को स्वाव बनने के पूरे बेसिक यहां पर तरीका जो हम लोग ने बनवाए करके इसको डिल किया था क्लियर तो आया अब मैं एक सवाल करता हूं इतना तो मैंने करवादी माने इस पर दो सवाल सफेसेंट नोट समय ने अलेडी आपको माने इस पर करवाएते हैं चार सवाल करवाएता है इस पर बनार्ण है बलकि एक मैंने प्रिविर सेलेक्शन में उस पर करवाएता हुआ ठीक ना और बाखी DPT दे So, I think some important topic क्या है Translations Equilibrium, Translations Equilibrium तो सबसे पहले उसको समझाने के लिए Translational Equilibrium तो पहले आपको समझाए कुछ basic चीजे Just basic चीजे क्या है जैसे की हम scale force किस किस को मानेंगी बच्चे समझानी पाती हैं कि normal force किसको नेकरते हैं वो हमेशा समझते हैं कि जहां यह समझते हैं लेकिन ऐसा काफी हद तक ठीक है लेकिन हर बार में ऐसा नहीं होता है तो आएए इसी को हम लेव पस पांस बेटों इसको अभी करते हैं तो बिल्कुल बेसिक्स देखेना पर यह आनि concept का वेड़ा concept आए तूफाइंड तूफाइंड है क्या नॉर्मल फोर्स नॉर्मल का है या इसको बोलते हैं वेड़ा रेक्शन फोर्स बहुत जबर्दस्त है किसी किताम में बढ़ा इसको कोई आर से भी दिखाते हैं तिक आर कहें यह एक ही बाद है जैसे पहला सवाल पहला concept देखिए सवाल नियुक्त है यह जैसे यहां कोई बढ़ा यह ब्लॉप ऐसे लटका रखा ठीक इस तरह से और यहां माल पे हैं मेरे पास कोई आयम मांक्रा कि यहां सिस्टम पे ऐसे करके यह को सकते हैं या को ग्रॉंड हो सकता है जैसे कि आपके साम देखना जैसे कि मैं यहां पर इस समय तो आप कहोंगे कि सब आपका जो वेट है ना को एम जी निचे लग रहा उतना ही वेट एक कोई डारक्शन सौरी एक कोई वैलू लेकिन को उपर तरह कुछ फोर्स लगा रहा है कि लिए तो उसी को बोलते हैं आपने की नॉर्मल कहें या कहें रेक्शन फोर्स ठीक है तो इन पर का लगेगा इन पर लगेगा आपने डू टू गरिविटी बो लगेगा एं जी लगेगा अब यह जितनी वहारी हाका बड़ी होग लिए तो उतना ही फोर्स लगेगा उपर जिसको बोल दिया र्यक्सन फोर्स का यह घिल की है तो भारी वार्डी है तो जोर से बादेगा बेटा जोर से बादेगा तो जाहर सही बात्प्णि पर जाएगी न आप समझ का ना यह पर आपके हाथ में है कैसे इसको दवान आठी नहीं है आल लेंडी आपको सब परिक्तिस होगी दवाने को टॉड़ना देखें हां पर इतना हम लोगों देख लिए अपर फिर देखिए हैं पर मैं संझाहूं ऐसे करके आपको जैसे कि ये तरीका शीखना है अब साथ को आपक देखेंगे आगाए आप अच्छी समझ आगाए है और देखीगा जैसे देखी निश्ट यहां से क्या किया कोई इस तरह से एंगिल पर इसको जो है आपने माल पर है ठीटा डिगरी है ठीक अब यहां पोई दिया फोर्स दिया आप तो क्या है अब बताओ आप फोर्स हैं अगर इसको इससे करके माइ अस तरह धक्का दें तो मतलब इसको होता है ली कुंग अगि कुछ करना होता है और इसको इस तरह से करें हैं तो फूल होता आई तो यह वह है अगोग। तो आप देखना है यहां हम लोग नॉर्मल फोर्स निकालना है तो यहां देखिए कैसे निकालो तो आप पहले हम देखें कि जो यह फोर्स लग रहा है कि इस फोर्स के कमपोनेंट कैसे आएंगे तो इसकी पढ़ाई नहीं कर सकते हम तो ठेखेगे न क form लिए प। दवाने के लिए तो पहले ना जी साइध से अंगल लगती हैं उस साइड में गीर कोफ था कलिया इसी के कार देखना अब इसाइड की विटा यहां बढ़ा दिया आनिकल ऐब साय बद्धिय यहां बना दिया इतना तो सरव कोई बात नहीं इतना सब्सक्राइब बिच्छी बात रहीं है अब देखना इसके वच वेड़ा मम्मी वेड़ा बना राज जाएगी डू टू ग्रिविटी टिक इसको बना दिए अब यह निचे इसको कर रहा है दवा रहा है जितना दवा रहा है उपार का लेगा फोर्स लेगा आप यहां दिखा दी वेड़ा मैंने एंड दिखा दियो के लिए तो आप यह वाला नहीं है मोसं के लिए जिम्मेदार तो यह वाला है एक के लिए जिम्मेदार है मोसं के लिए जिम्मेदार है अगर फ्यूचर में ब्लॉक्स सिर्थ होगा तो केबल इसकी वज़स होगा इसकी वज़से नहीं होगा तो कि यह तो नॉर्मल है पर्पेंडिक्लर तो to gravity of mass तो आप देखिए तो नॉर्मल की वैलू क्या आगी वेटा है हम पर mg-f sin theta तो यह वैलू आगी आपकी हम पर यह वैलू आगी और इस तो बहुत में वेड़ा आने की कि पुलिंग केस होती है पुलिंग किसी को खींचना तो अब बताओ क्या आगी हम पर mg उतर जाका माइनस का होगा है यह आप देखिए इनको एड़ कर दिया सेम डारस्ण में हैं ऐसे कर दिये कि सको बराबर है इसको लेबर कर दिये सेटे को यूगदान नहीं को कि ये इनके दो लोंके परपंटिकुलर है यह तो जिम्मैदार से मोसन के लिए यह दो मैदेतिक वह दूबड़ने के वार्दू इनको दी गई है देखिए हम पर यह आ लेटा और दो किया मैंने पुल अब पुल ही करेगा बच्चा आप बच्चा देगा ढट देगा जबाने से टाकि लगे हाँ यह पर बढ़ना यह नारा जो जाए हए भाव जाएगा यहां से रिक्षा जोटा आई देखता है यहां से कोई दे दिया फोर्स इस तरह से यह लगता है ठीक अब यहां से जो दिया है विड़ा यहां पर इसकी जो वैल्यू दिया है यहां से करके ऐसे करके वो वैल्यू दिया है आने के ठेटर डिलिया है और कितना फोर्स लग रहा है यह आए फोर्स लग रहा है और मास क्य एंडीन हैं और इस को दें हैं हम लोग बतिए हैं पब क्विस फिर्ग पूस है झालतकी को पुस्ट करना कुक्त सा अनीं इसको फिर्ग देना ऐसे अरग संद में इसके अगा क्या झाल रहता है जो पिलूल कि जा रहता है लेकिन इसमें ऐसा पुष्के लाया तो आप देखना अगर मैं इसके तोड़ों यह तोड़ों इसके तोड़ों तोड़ों तो अगर देखीगा इस तरह देखेगा यह है और यहां यह आप आप गोगे सर अगर यह डिगरी ठीटा है तो उतनाई एंगिल यहूगा देखी हम पर कि अगर यहां से देखने बटा है अगर यह एंगल ठीटा है तो उतना ही एंगल यह भी होगा अगर तीस डिगरी है तो इस सब्सक्राइब तो अब मैंने जिस साट से आंगल लखते हैं बहुत साट आती है मेरे कौस आती ही तो इसको मैंने लख दिया है पार आणिकी इस साट को लख दिया मैंने F cos खेटा लख दिया अब इसके यह perpendicular है इसमें आएगा आणिकी F sin खेटा आएगा क्लिया आप इसपे बड़ा दवाएगा कौन ड्यू टू ग्रिविटी एंजी जितनी जोर सब दवाएगा उतनी जोर से का लगेगा ओपर फोर्स लगेगा एंको दिखा दिया मैंने इसके बरावर होंगे यह इसके बरावर होंगे तो सर इसको कोने लिया तो कि है यह फोर्स क्या यह मौसन के लिए जिम्मेदार है मौसन के लिए जिम्मे दार यह भाला है जो आपके तो तो ऐसे component तोड़े हमने फिर देखा कि यार तुम तो यार दवाने के लिए जिम्मेदार हूँ यार हम यार चलाने के लिए जिम्मेदार हैं तो आईए इनकी पढ़ाई यह चीज इसके बराबर कर दो है कि लिए तो आप देखिएगा अगर मैं इसको बटा यह बनाओ यह बा तो यहां जिसना आएगा आप साइंटिटा यह बनाओ और उपर कर लेगेगा नॉर्मल लगेगा तो आप देखिए वड़ा हम पा रहें यह सारी चीज़े क्या है वड़ा यह सेम डारेक्शन में हैं किसके बराबर हुए इसके बराबर तो बताओ नॉर्मल फूर्स क्या आ साइन ठीटा कि इन यह फोर्स आएगा और पताओ किया यह फोर्स जाता है नॉर्मल कि यह जाता है तो आप को रहें सर नं कह श्रुकल को बनमालें श्रुक्ट माहलें तो आप को बनमालें से व सब्सक्राइब करना काफी है लेकिन उसको करना काफी तफ है आनि कि हमको बहुत लगाना पड़ेगा ऐसे कह सकते हैं ठीक नहीं है बच्चे वाले सिस्टम है जब वहां पर होगा रोटेशन चेप्टर होगा ठीक ना तो वह चीज अलग है यह अलग है पर इस के समझ जागे ना कि पूलिंग करना किसी को क्या है काफी इजी है आज केंपेंग टू उस करना किसी को खिलिया आपने घर में देखा भी होगा आप टक को प्रणना और तक को ऐसे खींचना वड़ा इसमें पानी भर जाता है उसको ऐसे खींचना और अगली बाद में कि मैं में खीचेंग नहीं आप तो धक्का देंगे हम वह में कैने वड़ा पगला वड़ा किया के लिए आप देखी कर तो मानने तीन केस कर अभी कित अध्यम का इंपोटेंट तो अब बना विटा मरना मजा नहीं आगा विटा कोई मुझे यहां पाल बहुत कुछ बनाना है देखी आप त्याट यह सबसे ज्यादा पोर्शन्स आप टेपर में इसी प्राइब अब यह बना दिया कोई मास यहां कोई मास है यह देखना थिक म मास बना दिया ऐसे कोई रखा हुआ है इंकलायन प्रेल पे अब यह मास जोगा ऐसे करके हैं पर रखा हुआ शिफ्ट करके जराती थोड़ा इसको उठा दिया से करके तो हो सब्ता यहां से यह से इसके सुनू कर देखते हैं इसके कंपोनेट तो नहीं आप तो पता होगा यहां पर देखना यहां देखिए बड़ा चीज़ हो अगर मैं देखू इस पर तो इस पर लगेगा एक लगेगा एमजी लगेगा एमजी लगेगा डियू टू ग्रेविटी लगे तो धर्ती मान तो साथ छोड़न वाली नहीं है वो तो हर जिगा आपके साथ एक्शन में तो माने इनको तो मैंने रिपर्जेंट कर दिया के लिए आई तोड़ दें कंपोनेंट इसके ऐसे करके के लिए हाँ एक ऐसे तोड़ दें हमपर आप कुछ तोन में आयोगा आप देखिए हमपर देखना वेटा क्या है अच्छा इसको बनाते है अगर यह डिगरी ठीटा ह है तो यह भी कितना होगा यह भी ठीटा होगा बुस्वर यह कितना होगा 90 मानस ठीटा होगा तो यह कितना होगा यह होगा यह वाला होगा ठीटा डिगरी होगा के लिए जैसे मैं इहां दिखाना आपको जैसे कि यह ठीटा है अगर यह ठीटा डिगरी है और ऐसे करके मैं कि अगर यहां पर यह थीटा डिगरी है तो यह होगा 90 माइनस थीटा होगा तो यह कितना होगा यह होगा थीटा डिगरी होगा समझगा नहीं है तो कि इनके इनके बीच कितना है 90 डिगरी है नहीं है तो इस भी कितना होगा यह थीटा डिगरी होगा तो आप लेकिना इसके कंपोनेंट तोड़ो बेद कितना आगा यह यह आगा एम जी कॉस थीटा क्योंकि जिस साइड से एंगल लगते हैं वो साइड आती है कॉस मा आती है उसके परपंडिकलर वाली साइन मा आती है तो इसको लुदिया मैंने एम जी साइन थीटा से अब बताओ इसको दवाने के लिए जी मतार कोना तो आपको वुझात दवाने की परमीशन तो केवल इन के पास है इन के पास तो के वल चलाने की परमीशन है क्यों कोpl Spiel तो ऐसे झाओ और ये यह इसको ट्रूत को सिस्क मिरेए इसको इसी लिए कि यह कहने कि तुम मत जाओ हम दबाएंगे लिकने कहने नहीं दबाव मत आओ साथ आओ ऐसे करके इसी लिए अब लगेगा ऊपा लगेगा एक गौर्मल पूर्स लगेगा अकॉर्डिं टू यूटर्स थार्ड लॉग एक्स लेक्स बहुत भी इंट्रेस्ट रही एक बार क्योंकि आप जानते कितना समयों अच्छा चप्ट रही है क्योंकि यहां परेमिशन इनको में लिए है इस ब्लॉक को दबाने के लिए रोकने के लिए ताकि जतने जाता दबा तो इस के समय नॉर्मल फोर्स आगा वटा क्या आएगा अएम जी कॉस्ट घृता है क्या आएगा अएटक यह नौर्म फोर्स का आणवर यह कह लिए चांथा कि इस दिखा दिए वान नहीं है पांच सबसे ज़्यादा इंपोटेंट बढ़ना यहीं के सहे एक सबसे ज़्य में इंपोटेंट कुछिंगे फिरिक्सम की इस पर लेक्चर पस्ट सेगें मैंने कुछिंट करवाया कि इस दिमाने तिक रहे हैं अब एक किस और करवाद हो अकुर मैं ये अब लटकाने की आदत बदल जाएगी वेटा तो दवाने की आदत भी बदल जाएगी ना आएए इनको कुछ अलग ऐंगी से दवाती है देखेंगां कैसे दवाने कि देखती है है अब यह वेड़ा नहीं यह वेटा इसको होते हैं राफ। सब्सक्राइब देखना सब्सक्राइब कर तो मैं यहां से कुछ फूर्स लगा रहा हूं यह अप्णूर्स के लिए अब बताओ अगर यह फूर्स नहीं होता ऐसर आप इसको नहीं दपनेख का के तो आपके सरी सब्सक्राइब तो कहना है कि कितना फोर्ष लगाए इस पे ताकि यह स्लाइड ना करें ना करें ऐसे में पर आप इस पर जिगा नहीं साथ है पर यह जिसमा इस पर घाम बटाईए यहां देखिए इसको अब यह चीज ऐसे बटाईए अब इस तो मैंने पकड़ लिया ऐसे रख लिया मने ऐस वाह चुलना अगर इस में और इस रिमोट को हता लें तो आप कहोगा कि सभी यह पैयाम है नीचे घर सभी सब्सक्राइब लिखना गये आप बताई इस कैसे में इसको रोकने के लिए तो इसको रोकने के लिए जिम्मदार का होगा जतना ज़्यादा दवाओं गे उतना ज़्यादा रेक्षन फोर्स होगा रेक्षन तूदेखिए तो आप क्या मिलेगा एदर साइड मिलेगा एक नॉर्मल फोर्स प्रत होगा और गरेविटी ऐसा रहेगी गरेविटी रहेगी डिव टू एम जी नीचे क्लियर हाँ अकर भबिस में आया वेटा तो जराथी बैल्यू इसकी कम होगी इस फोर्स की तो यह ब्लॉक नीचे स्लाइड करके नीचे गिर जाया है जिपैंड एस नीचे गिर जाता हुए क्लियर इसी तर्थ तो उपर का लगें विटा अब यहां लगेगा विटा उतारूना को यह यहां लगेगा आनी की एक लगेगा फिरिक्सन फोर्स प्रिक्स क्लियर हाँ को भी मनें बोल दिया रंस आप्रक्स है तो कुछ नपुछ बैल्यू उसकी वोजिए तो इस क्यास में जो न इस एमजी के वराबर नहीं है क्योंकि यह तरीका गलब रही है क्योंकि यह तो यह 90 पहना इसलिए यह कैसे है यह तो मैंने आपको 5-6 के दिखा दिए 6 के अलावा सात्मा को रूल नहीं है जो आपको नौर्मल फोर्स को डिफाइल कर पाएं के लिए और इनके अलावा जेही में तक पॉसंस नहीं ठीक नहीं आएं अब इनके मैं आपको करवाता हूं पॉसंस आपको में पर इतना के सब्सक्राइब को जो इसको दबा रहे हैं ताके तुम नीचे मत जाओ बस हमको यहां दबाने दो क्यों कि हम चाहते हैं इनको रोकना तो बाहर लगेगा ऐसा लगेगा इसको दौर्मल फोर्स के लिए नोट किजिए इसको लिए बहुत ही अच्छा मैंने नोट करने के आपको एक सवाल इस पर करता हूं एक सब्सक्राइब करता हूं कहीं अच्छा सा सवाल को एक बिल्कुल बच्चो वाला सवाल कि देखेगा है पर ये कि देखिए बच्चे वारा सवाल क्या है कि कूशिस दिखने वेटा क्या है और इसको थोड़ा चेंज करते हैं वेटा यह देखना कूशिस क्या है वेटा एक तो वेटा हमने बना दी हैं पर देखिए वेटा यह देखिए वेटा यह राड दनी है पर और एक बेटा दनी है पर इसको बूल दिया मैंने इस तरह से वेटा किया है यह कोई एक रसी है ऐसे तरह से आई थी क्या है अब यहां लटका कर दिया गटा एक व्लाओक है ऐसे कर तो यह व्लोक 5-י यह कर दिया इसी प्रकार यह मेंसन किया गया है 60 यह मेंसन किया है इनको बोला है उनके की तू और मुण दिया делает की कंडी के की व्यद्य गई अब पूछ align है पूछा क्या लिया है find find the टैंसन टीवन एंड टीटू एंड टीटू एंड टीथ्री एंड इस ट्रेंग देखिए विड़ाइफ पर किया है कैसे इसको सॉल्प रप्र लोग इस तरह से कोशन्स जो है आज जाम का बहुत ट्रेंड चलता है कि यह कोई वड़ा इसको मालत है कोई लगड़ी वालत है या कोई मालत है इस तरह रसी से यह आप एक गाठवान दिए इसको और यहां से ऐक मास और लटका दिया हाउड और बश्वारा किजिएका आप डिया यह इस ट्रिंग अलग है यह इस ट्रिंग अलग अलग इसे तरह सब्सक्राइब क्षेते इन गहीं कि इन्हें ने तेंसं को अलग-अलग दिखायाँा जो टेंस अलग होते हैं हम हुएं करते हैं कि इनकी की स्ट्रिंग अलग-अलग होगी अन्धागा बहुती रद्धी टैक्ट सवाल है अगर बैक्टर पता हुग आपको यह जिसको मैं पढ़ता हूं आने की बैक्टर के कंपोनेट दोना सिखाना तो उसी की विश्च पर कॉंचेप्ट है ठीक देखें गाँ पर किया अब मैं इसके देखना तोड़ता हूं कंपोनेट में अग अब ही मैंने भूल करता है तो आपको मैंने जैसे यह बताए तरूल अगर यह 30 डिए और ऐसे करके मैं लाइंग बनाएं तो यह भी बैटा 30 डिए हैं तो यह कितना होगा अब यह होगा 60 डिए ठीक देखेंगे अब आप देखिएगा तो इससे लिए आप देखना पर क्या होगा इस तो मैं लिए दिया कि तुम हो साठी नहीं 30 डिगरी कुकि एंटी पारल वाटर पीज यह हैं तो यह होगा इसी फरकार 60 डिगरी यह है तो 60 डिगरी वेटा यह भी होगा ठीक अनिकी एंटी पैरल नहीं एंगलिंगे आम इन सामने की क्यों हो डिखना ठीक नंट आप एंटी कि तूं अब देखी गर इसे में क्या है टैंसन यह है वेटा है टीटू टैंसन लेखे कि आप आपड और की इसके पुरहें क्या अको यह तो नहीं है पुलुकि यह है इंकलाइन प्रॉंपे इंकलायन का मतलब उतार तुरच्छा तो अब य यह कि इसको कि पर आहीज अगर मैं यहां देखते हैं तो उस साइड से एंगिल लें सैड को हम कि इस साइट से एंगल या तो कॉस्ट वाने बोलते हैं तो वेड़ा अब यह वाले साइड होगी इसको बोलोगे आने की टीटू साइड 60 डिगरी इसके कंपोनेट हमने तोड़ दी हमने ठीक आप देखिए यहां पर क्या आप यहां देखोगे इसके कंपोनेट तो इसके देखोगे यह कंपोनेट आएगा है यहां पार आनिकी कितना आ रही है जिस साइड से एंगेल अते हैं वो कॉस आता है तो लुद्य आवाने टीवन कॉस 30 डिगरी तो अब यह वाली वड़े कितने साइड रही है इसकी वैलियू आएगी आप दिखना आने की टीवन कि आएगेल आपको तोड़ना आज यहां आगो यहां अंगल है तो फिल वैट आपकी ज्युहां दिक्कत खड़ी हो जाएक और दिक्कत इतनी खड़ी सब्सक्राइब कर लो वर्टिकल कंपोनेंट एक तरफ बड़ावर कर लो छुट्टी मस ठीक हां क्यों वह इसलिए कुंकि यह सवाल जहां भी जब भी दी होते हैं हम इनको मानते हैं ना प्रफित जीव करते हैं मतलब बाहर से एकस्टरनल फॉर्स जीरो अर्जूं करते हैं यज यह बात है थिक एक लिए होता तो अब देखिए हैं पहले मैं पढ़ाय करनाव कि सी की एक्ष्ट की मानले जा पहले बाए की मलें तो हम लोग पहले माल पर एक्षिस में एकस-स में क्या होगा यहां हमाँआ इसुम्हें दिखना कितनी है T1 कॉज क्षिछ डिगरी एक्वल यह वाइलु तो इनकी वाइलु पूट करोगे मैं कितनी आगी वाइलू drug रूट करोगे तो इसकी वैल्यू होती है टीवन की वैल्यू होती है इतना के लिए हाँ आप देखिए यहां से चीज़ों देखना है इस हाफ से अच्छा इदर फागड़ा वागो मती वाटा अब देखिए यहां से इस टू से तो कितना बच्छेगा यहां पर यहां बच्छेगा लिखिएगा इना बच्छेगा यह टीवन रूट 3 एक्वल टू टीटू इतना यहां से यह बच्छेगा आनि टीवन और टीटू करें आपका इस तरह मिलेगा पो रिलेस्ट आपको इसी तरह है आप बताओ जो टीठी यड़ यह टीठी किसके बड़ापर है तो आपको इसको मैं हिंसल करता हूं जो टीठी है टीठी थी होगा पाइब जी के बड़ाबर होगा थी थी होगा 5G के बाएब जी की वालबर और गोंट दस तो इसको जो टीठी को गया 50 न्यूटन प्रस होगया थी यह वैलू इसके बड़ाबर यह पुट कर दियो है आप आप देखें और पर और रहरें हम, वह मैं आपक ता इसक सेअंग समय है तो बेटें वैल्य ये आईड हो जानी है और ये वैलू अब पोजेट तो हम यह यह बराबर जाएग आणि यह दोनों पर यह बराबर करेंगे तो लिखेना इंड वाई आक्सेस नगा इसमें क्या देखो गड़ा इसमें लिखोगे आप देखना वैलू क्या आएती हैं पर ये टीवन क्या माना तामान देख लिखें हैं पर ये हाँ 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 हर्टी वन संटीं संतीं दिए पेल Gus ये 2 में संट्टी और एकोल टो हम लिख सकते हैं आप मेट है हैं पर लेखते हूं जाहरे हैं आप हम पर जीअनुLuc 5 जीरी बात ये ये तो अब देखिए हम पर कितने करोगे हम पर इसकी वैलु करोगे हम पर तो अब देखिए हम पर अगर निचे 2 कमल लें तो इधर कितना होगा 100 हो जाएगा तो निचे अगर कमल लें तो कितना होगा टीवन पिलास रूट थ्री टीटू एकल टू 100 कितना होगा बड़ाई है 100 हो जाएगा तो कि नीचे दो कॉमन लोग है, दो से मंटिप्लाइ करो, पचासे में कितना होगा, बुस्व हो जागा, डाक कर दिया होगा, तो आप बताओ मेरे पास क्या आगे, क्योसन आ गई, ती वन पिलास, रूट थ्री, टी टू और हंड्रेड, यह वैलू जो है इहां पर आपके साम तो क्या मेलेगा, आपको आपको आफर में जाएंगा, टी टी की वैलू, तो आइए, मैं बैलू हमें कोट कारता हूं। गो, टी टी वन कितना हंतो, टी वन कुत Нे इन रूट कितनी करने हो। तो यह रख पक्लाश है, दो बहुंड ग्वाम कई रूट ठी हे, तो बहुत बह यहां रगदी तो यह रहा रूट तरी यह है तो आप देखना है इसके मेंटिफ्लाइए करोगे आगे वेटा हमपा देहना तो रूट त्री रूट त्री कितना होगा यह यह हो जागा थ्री तो टीवां पिलास कि यह कि यह रूट ट्रीर रिटी कि ए इसके मेंटिफ्लाइए करोगे तो वेटा यह कितना यह जायाएगा इसे सब्सक्राइग है अरगे कि छार से तो आजागा 25 यह जाएगा तो T1 की वैलू कितनी आगे यहां से वड़ा यहां से आगे 25 नूटन तो T1 कतना आगया T1 आगया 25 नूटन वैलू आगया तो फिर हम वैलू कर रख सकते हैं वैलू मान निकालेती कि T2 एक्वाल टू रूट 3 T1 यह वैलू निकालेती T2 एक्वाल टू T1 रूट 3 तो यह वैलू मान यहां निकालेती वैलू रख तो यहां पर जब इसकी वैलू वैलू यहां बावालू उट करोगे यहां पर तो क्या आगा तीटू आजागा आने की 25 रूप 3 यह वायलू किसके लिए आ गई तीवन किया गई और एक वायलू अपर यह आ गई तो मैं आंसर लेज दे रहा हूं तीवन कितना आया है तीवन आया है 25 नूटन आया है तीटू आया है 25 रूप 3 आया है और 23 आया था आपका 50 नूटन यह आपके क्या है आंसर है आपके सॉल कोरने के आंसर क्लियर हाँ यह सवाल है बिल्कुल बेसिक टैपको सवालट नो इतना क्लियर ना यह सब यही पर है इसको बेख लेना ठीक ना आई यह बस करना क्या है यह कुछ नहीं करना सिर्फ आपको पहले एक्स एक्स क्वण बरावर करना है दूसरे कैसे में बाई एक्स की बरावर करना है यह कुली आप पॉस्टिंग इस लिए कूंकी यह इनको क्या है और यहÃ इन और्पर दोगे किसे बरावर कर दोगे कि यह उठे डांचय में वायद स्मिन और इनको बरावर करने क्योंकि यह और अंसर आ जाएगा इतना क्लियर और अब आपके में एक सवाल आता हम पर नहीं इसी टाक करें एक सवाल नहीं है कि देखते हैं सवाल आके इसी सवाल होगत अचर्कॉल कर रहा है सब्सक्राइब थोड़ी तो देर रुब जाईएगा तर नहीं है कि इतना के लिए रोड़ा नहीं है अब बस इसी टाइब के सवाल है कुछ भी यहां पर नहीं है इतना के लिए इतने सफिसेंट हैं ति बस अपने ध्यान कियेंगा और अच्छे से पढ़ाय कि लिएगा बस मिलते हैं मैं फिर किसी और लक्षर में नए मिनूट के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल ओके बाए टटा है